अखंड मंथन के सभी दर्शकों को नमस्कार। मैं हूं शेखर त्रिपाठी और आप देख रहे हैं हमारा YouTube channel अखंड मंथन। हमारे बहुत सारे दर्शक जो पीएम श्री NARENDRA MODI के फैन हैं, उनके भक्त हैं, ऐसा भी कहा जाता है मोदी फैंस को, तो ऐसे दर्शकों ने ये चाहा है कि हमारे कार्यक्रम के द्वारा कोई ऐसा विजय का अनुष्ठान बताया जाए जिससे प्रधानमंत्री श्री NARENDRA MODI की 2019 में वापसी सुनिश्चित हो जाए। और इसी के लिए आज हम चर्चा करेंगे SHRI SANTBETRA ASHOK जी से ऐसे ही एक अनुष्ठान के विषय में। SHRI SANTBETRA ASHOK जी, बहुत बहुत स्वागत है आपका। जैसा कि आप तो भविष्यवाणी कर चुके हैं कि पीएम श्री NARENDRA MODI भारी बहुमत के साथ 2019 में एक बार पुनः भारत के प्रधानमंत्री पद को संभालेंगे, लेकिन हमारे बहुत सारे दर्शक जो राजनीतिक अनिश्चितता देख रहे हैं उससे चिंतित होकर के हमसे ये प्रश्न पूछ रहे हैं कि हम उन्हें कोई ऐसा अनुष्ठान बताएं जिसे वे सार्वजनिक तौर पर करें और जिससे श्री NARENDRA MODI की जीत जो है वो सुनिश्चित हो जाए। क्या आप हमारे दर्शकों को ऐसा कोई अनुष्ठान बताना चाहेंगे?
देखिए, ये तो बिल्कुल वही बात हुई कि अपोजिशन मोदी जी से पूछ रही है कि राफेल डील में हमने जो राफेल है 500 रुपये का, 5000 रुपये का लिया था, 500 करोड़ का लिया था या 536 करोड़ का लिया था या 500 रुपये का लिया था, आपने ये 1600 करोड़ का क्यों लिया? इस प्रश्न को मैं इसके साथ अगर रिलेट करता हूं तो आपका प्रश्न भी बिल्कुल वैसे ही है। आपने पूछा कोई ऐसा अनुष्ठान, ऐसे एक नहीं कई अनुष्ठान हैं, ऐसे कई सिद्ध मंत्र हैं जो डिसीज्ड है, जिसको इस चीज़ की ज़रूरत है उसको बताएं। अगर हम देश हित और राष्ट्रहित की बात करते हैं तो ये चीज़ मैं जानता हूं, लेकिन मैं पब्लिकली अगर बताता हूं और उस चीज़ को देश के दुश्मन या राष्ट्र विरोधी तत्व उसी चीज़ को अगेंस्ट कर देते हैं तो मैंने देश का भला नहीं किया, मैंने मोदी जी का भला नहीं किया, मैंने किसी का भी भला नहीं किया जो मेरे से ये पूछना चाहता है।
जी, यानी सार्वजनिक तौर पर आप ये चर्चा नहीं करेंगे, ऐसे किसी भी अनुष्ठान को नहीं बताएंगे।
विजय के बहुत बड़े बड़े अनुष्ठान हैं और उसके लिए व्यक्ति में ताकत भी होनी चाहिए उसको संभालने के लिए जो अनुष्ठान करवा रहा है। अनुष्ठान करने वाला, अनुष्ठान करवाने वाला, दोनों ताकतवर होने चाहिए।
यानी कि सार्वजनिक रूप से इस बात की चर्चा करना
बिल्कुल नहीं। जिस तरीके ये तो हथियार है, जिस तरीके से हम राफेल के बारे में सरकार नहीं बता रही है कि उसमें हमने क्या क्या कितने कितने रुपए का लगवाया, जो विपक्ष चाह रहा है कि दुश्मन को इसकी खबर पहुंचे, क्योंकि MEDIA में बोलेंगे तो दुश्मन को खबर पहुंचेगी।
हम बता
वही प्रश्न आपने मेरे से कर लिया कि ऐसा कोई अनुष्ठान बताइए जो 100% ये श्योर कर दे कि भैया इस अनुष्ठान के करने से आदमी जीतेगा। तो इसकी क्या गारंटी है कि ये अनुष्ठान आप मोदी जी के लिए पूछ रहे हैं और मोदी जी ही करवाएंगे? मैंने अगर पब्लिकली MEDIA में उस अनुष्ठान का जिक्र कर दिया तो वो अपोनेंट भी करवा सकता है जो देश के लिए घातक है।
लेकिन श्री संत बेतरा जी, जनता ये उपाय जो है वो मोदी जी के लिए स्वयं करना चाहती है।
ये वही जनता है जो ये प्रश्न कर रही है, जो उस व्यक्ति के पीछे खड़ी है जनता, जो ये कह रही है कि राफेल जो है 1600 करोड़ का क्यों है।
बिल्कुल, यानी कि इस तरह के कोई अनुष्ठान सार्वजनिक तौर पे नहीं कराए जा सकते क्योंकि उसका।
देखिए, किसी को अपना भला करना है या किसी ने वाकई में भला करवाना है, मेरे पास तो आप अगर किसी और का डेटा लेके आते हैं और आप बोलते हैं कि आप इनका जो है एनालिसिस हमको बताइएगा, वो एनालिसिस तो कर दिया जाता है लेकिन वो उसी को दिया जाता है जिसका वो डेटा होता है।
जी श्री संत बेतरा अशोक जी, तो इस चर्चा के लिए बहुत बहुत धन्यवाद। और यदि हमारा ये कार्यक्रम प्रधानमंत्री श्री NARENDRA MODI जी देख रहे हैं या फिर उनके कार्यकर्ता देख रहे हैं या फिर कोई भी उनका निकटवर्ती सहयोगी देख रहा है, तो हम उनसे अनुरोध करेंगे कि श्री SANTBETRA ASHOK जी से संपर्क करके उन्हें शीघ्र अतिशीघ्र प्रधानमंत्री श्री NARENDRA MODI से मिलवाया जाए, क्योंकि यदि ऐसा होता है तो दोनों की सकारात्मक शक्तियों का एक जो मिलन होगा वो एक अप्रत्याशित परिणाम ला सकता है। हमारा आपसे भी अनुरोध है कि यदि आप किसी भी ऐसे माध्यम से जुड़े हैं जो कि श्री SANTBETRA ASHOK जी को श्री NARENDRA MODI जी से मिलवा सकता है, तो इसमें आप हमारी सहायता कर सकते हैं। आपको हमारा ये प्रयास कैसा लगा, आप अपनी राय हमारे व्हाट्सएप नंबर 7905414965 पर दे सकते हैं। आपने हमारा कार्यक्रम देखा, इसके लिए आपका हृदय से आभार। नमस्कार।